उत्तर भारतीयों का छठ पूजा यह पर्व 19 नवंबर 2023 को शाम चार बजे से शुरू हुआ, जहां डूबते सूर्य देवता को अर्घ देकर उपासना की। इस अवसर पर क्षेत्र के विधायक और पूर्व मंत्री सुनील केदार, nagpur जिला परिषद अध्यक्षा मुक्ता कोकड़े, जिला परिषद सदस्य ज्योति सिरस्कर, वेकोली सावनेर सब एरिया के मैनेजर सावनेर तालुका मराठी पत्रकार संघ के अध्यक्ष किशोर ढुंडेले, कार्याध्यक्ष दीपक कटारे, वागोड़ा ग्राम पंचायत की नवनियुक्त सरपंच शिप्रा खेड़कर और सदस्य व गणमान्य प्रमुख रूप से उपस्थित थे। इस अवसर पर अपने विचार रखते हुए पूर्व मंत्री सुनील केदार ने कहा कि यह छठ पूजा सर्वधर्म समभाव का प्रतीक है और भारतीय संस्कृति की पहचान है, जहां सभी धर्म के लोग एकजुट होकर यह आयोजन भव्यता से मनाते हैं। वही हमारी पहचान है। भगवान सूर्यदेव किसी से भी भेदभाव नहीं करते, उन्हें सच्चे मन से जो मांगो वे तुरंत ही पूरी हो जाती है। हमारी संस्कृति में महिलाओं का विशेष स्थान है। उसका कारण है कि कभी भी कोई महिला, चाहे वो माँ हो या बहन, बेटी, वो हमेशा ही पूजा अर्चना कर अपने लिए नहीं तो अपने सारे परिवार के लिए ईश्वर से सुख समृद्धि मांगती है। इस आयोजन में भी वही नजारा है। इस क्षेत्र का विधायक होने के नाते मैं भी सूर्य देवता से प्रार्थना करता हूं कि सभी की मनोकामनाएं पूर्ण हो और सर्वधर्म समभाव का माहौल सारे देश में बना रहे। छठ पूजा का दूसरा पर्व उगते सूर्य का पूजन दिनांक 20 नवंबर को सुबह 4 बजे से 9 बजे तक संपन्न होने वाला है। वेकोली के सामने परियोजना स्थित छठ घाट इस पावन पर्व पर उत्तर भारतीयों के साथ साथ स्थानिक हजारों की संख्या में अपने परिवार के साथ पहुंचकर भगवान सूर्यदेव की उपासना कर आशीर्वाद प्राप्त करते हैं। छठ पूजा उत्सव में क्षेत्र के विधायक व पूर्व मंत्री की उपस्थिति आयोजकों में उत्साह का संचार कर देती है। वहीं क्षेत्र के विधायक सुनील केदार भी हर वेदी पर पहुंचकर भगवान सूर्यदेव के पूजन के साथ ही सभी परिवारों को छठ पूजन की शुभकामनाएं प्रदान करते हैं। हर वर्ष होने वाले इस महापर्व को सफल बनाने हेतु वेकोली की छठ घाट समिति सभी युवा संगठनों के साथ साथ वेकोली में कार्यरत सभी कामगार संगठनाएं दिनांक 19 नवंबर को शाम सूर्यास्त के और 20 नवंबर को सूर्यास्त के समय संपन्न होने वाले छठ पूजा आयोजन में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेकर छठ पूजा घाट पहुंचकर उत्सव का आनंद ले रहे हैं। इस भव्य आयोजन के सफलतार्थ युवा शक्ति विकास मंच के अध्यक्ष श्याम चौहान, वेकोली श्रमिक संगठनाओं के महेश पटवा, अशोक निम्बालकर, भालचंद्र गाजीपुरी, गुणवंत लांजेवार, कमलेश द्विवेदी, मुकेश झरबड़े, लाला सलमानी, सूफी मुकद्दर भाई आदि इस आयोजन को सफल बनाने हेतु परिश्रम ले रहे हैं। आयोजन का संचालन महाले ने तो आभार श्याम चौहान ने माना। INBCN NEWS के लिए सावनेर से संवाददाता किशोर ढूंढेले की रिपोर्ट।